स्वागत है व्यूअर्स आप सबको मेरे चैनल में। व्यूअर्स, आप में से बहुतों ने मुझसे पूछा है कि 25 दिसंबर 2019 में मंगल वृश्चिक राशि में प्रवेश करके रोचक पंच महापुरुष योग बनाने जा रहा है, इसका प्रभाव कैसा होता है और इसका परिचय बताइए। मैं बताना चाहूँगा व्यूअर्स, 25 दिसंबर 2019 को ऊर्जा प्रधान ग्रह मंगल वृश्चिक राशि में प्रवेश करने जा रहा है, जो वर्ष के अंत तक रहेगा और इसका शुभ प्रभाव आप सबको नववर्ष में भी देखने को मिलेगा। रही बात रूचक योग की, रूचक योग व्यूअर्स पंच महापुरुष योगों में मंगल की स्थिति से बनता है। ऐसा योग रूचक योग कहलाता है। जब जातक की कुंडली में मंगल स्वराशि यानी मेष या वृश्चिक या फिर उच्च का होकर मकर में होता है, या फिर जातक की कुंडली में प्रथम, चतुर्थ, सप्तम या दसम भाव यानी केंद्र में बैठा हो, तो रोचक महापुरुष योग का निर्माण होता है। ऐसे योग में जन्म लेने वाले व्यक्ति सुंदर, कोमल एवं कांतियुक्त आकृति के होते हैं। उनके शरीर के अंग सुडैल, भ्रकुटी सुंदर, काले केश, ग्रीवा शंख के समान रक्त, श्याम वर्ण, कमर पतली और बड़ा बलवान होता है। ऐसा जातक अत्यंत साहसी, शूरवीर, शत्रुओं पर विजय पाने वाला, कीर्तिवान, शीलवान और धनवान होता है। अधिकतर ऐसे जातक बड़े उद्योगपति, सेना के अध्यक्ष, राष्ट्रीय अध्यक्ष या जहां पराक्रम की ज़रूरत है वहां बहुत आगे पहुंचते हैं। ऐसे जातक विद्या में अभिरुचि रखने वाला, मंत्रादि का प्रयोग करने वाला, देवताओं में प्रेम रखने वाला, गुरुजनों के प्रति नम्र होता है। यदि स्वयं राजा ना हो तो राजा के तुल्य और उच्च पदाधिकारी जरूर होता है। साधारण रूप से उनकी आयु सत्तर वर्ष बताई गई है। उनके शरीर में शस्त्र तथा अग्नि से कोई चिन्ह पड़ जाता है और उनकी मृत्यु ऐसा माना जाता है कि देव स्थान में ही होती है। व्यूअर्स, ये योग जातक को निर्भीक, बलशाली, ऊर्जावान, पराक्रमी बनाता है। ऐसे जातक अपने बल, बुद्धि और ऊर्जा का इस्तेमाल सकारात्मक कार्यों में करते हैं। इन्हें शत्रुओं का कोई भय नहीं होता। एवं एक बार जिस काम को ये जातक ठान लेते हैं, फिर उसे परिण परिणीत परिणति तक लेकर ही जाते हैं। ये जातक अधेड़ उम्र में भी तरुण समान प्रतीत होते हैं। ये व्यक्ति धनी, शस्त्र व शास्त्र के ज्ञानी होते हैं। मंत्र और अभिचार क्रिया में भी कुशल होते हैं। व्यूअर्स, इन्हें राजा से सम्मान मिलता है। ये शत्रुजीत, कोमल मन वाले, त्यागी, धनी, सुखी, सेनापति और वाहन प्रेमी होते हैं। इस योग से प्रभावित व्यक्ति पुलिस, राजनीति, सेना, शारीरिक शक्ति युक्त कार्य में अग्रणी होता है। मशीन विभाग ऊर्जा से जुड़े क्षेत्र में काम करते हैं। जिस बात को ठान ले उसे अवश्य पूरा करते हैं। इस योग के बनने पर व्यक्ति स्वस्थ, उत्तम होता है और प्रतिरोधक क्षमता मजबूत होती है। रूचक योग वाला व्यक्ति कर्म प्रधान, मेहनती होता है। व्यूअर्स, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र और शनि panchmahapurshyog बनाते हैं, जो कि जातक के लिए बहुत ही शुभ माने जाते हैं। इनमें मंगल रूचक योग बनाते हैं तो बुध भद्र योग का निर्माण करते हैं। वहीं बृहस्पति से हंस योग बनता है तो शुक्र से मालव्य योग एवं शनि से शश योग का निर्माण होता है। इन पांच योगों को ही panchmahapurshyog व्यूअर्स ज्योतिष में कहा जाता है। एक भी योग यदि आपकी कुंडली में है तो आपका जीवन असाधारण भाग्यशाली होना शुरू होता है। यदि पूर्ण बली हो तो उत्कृष्ट फल मिलते हैं। दूसरे ग्रहों के प्रभाव आने पर फल में उच्चता अथवा न्यूनता देखी जा सकती है। व्यूअर्स, ऐसे में पंच महापुरुष योगों में अधिकतम फल तब गिन, गिनना चाहिए जब बताया गया योग पूरी तरह दोषमुक्त हो। इन पांच योगों में अगर मंगल आदि के साथ सूर्य एवं चंद्रमा भी हो तो जातक राजा नहीं होता, केवल उन ग्रहों की दशा में उसे उत्तम फल मिलते हैं। इन पांच योगों में से यदि किसी कुंडली में एक योग हो तो वो भाग्यशाली होता है, राजा तुल्य के समान सुख प्राप्त करता है। यदि आपके दो योग हैं इनमें से तो या तीन योग हैं या चार योग हैं तो समझ लीजिए अब चक्रवर्ती राजा का सुख आपको मिलना है।
जिस किसी कुंडली में अगर पाँच पंच महापुरुष योग हैं तो वो चक्रवर्ती राजा बनेगा। एक भी है तो राजा के समान सुख, वैभवता, संपन्नता, पोस्ट, पोजीशन, नाम, प्रसिद्धि, राजनीति के अंदर, बिजनेस के अंदर, किसी भी क्षेत्र में हो, वहाँ का हेड ऑफ द डिपार्टमेंट प्रमुख बनेगा और आगे उन्नति करेगा। व्यूअर्स, एक और सवाल जो आप में से कई लोगों ने मुझसे पूछा है कि अलग-अलग लग्न में रूचक योग के बारे में बतलाइए। तो व्यूअर्स, मेष लग्न में रूचक योग। मेष लग्न का स्वामी मंगल कुंडली में दशम भाव में उच्च राशि मकर में स्थित होता है तो रोच-, रूचक योग बनता है। अगर आपका मेष लग्न है और जो मैंने अभी कहा मंगल दसम भाव में मकर में उ-, है तो आपका रूचक योग बन रहा है। यह योग जिस व्यक्ति की कुंडली में बनता है उसमें आत्मबल और आत्मविश्वास होता है। इन्हें रक्षा विभाग, अस्त्र शस्त्र के कारोबार, सेना, पुलिस एवं कांच के व्यापार में उत्तमता प्राप्त होती है। इस योग के कारण माता एवं पत्नी को कष्ट का सामना करना पड़ता है, ऐसे ज्योतिषीय ग्रंथों में वर्णित है। कर्क लग्न में रूचक योग। व्यूअर्स, अगर आपका कर्क लग्न है, कर्क लग्न की कुंडली में सप्तम एवं दसम भाव में यह योग बनता है। इस लग्न वालों को कुंडली में यह उत्तम राजयोग का निर्माण करता है। इस योग के प्रभाव से व्यक्ति को राजनीति, पॉलिटिक्स एवं बिजनेस में अपार सफलता मिलती है। इस योग के प्रभाव से उत्तम संतान सुख भी प्राप्त होता है। सिंह लग्न में रूचक योग। अगर व्यूअर्स आपका सिंह लग्न है और आप जान, जानना चाहते हैं कि आपका रूचक योग कैसे बनता है तो सुनिए। सिंह लग्न की कुंडली में मंगल चतुर्थ भाव में वृश्चिक राशि में स्थित होकर रूचक योग का व्यूअर्स निर्माण करता है। इस लग्न में मंगल योग कारक होता है। इस योग के निर्मित होने से यह भाग्य को बहुत बहुत प्रबल कर देता है। व्यक्ति को अपार यश, अपार मान सम्मान प्रदान करता है। व्यक्ति भूमि और भवन का स्वामी होता है। गृहस्थ जीवन में जीवन साथी से मतभेद होते हैं।
कुंभ लग्न में रूचक योग। यदि आपका कुंभ लग्न है तो आपका रूचक योग इस प्रकार बनेगा। कुंभ लग्न की कुंडली में व्यूअर्स मंगल दशमेश होता है। इस लग्न में मंगल स्वग्रही होने पर इस योग का निर्माण करता है। इस योग के प्रभाव से व्यक्ति परिश्रमी और स्वनिर्मित धनी होता है। भाइयों से इन्हें विशेष सहयोग नहीं मिलता है। बिजनेस में इन्हें विशेष सफलता मिलती है। इन्हें नेतृत्व का विशेष गुण प्राप्त होता है। वृष लग्न में रूचक योग। यदि आपकी कुंडली वृष है, वृष लग्न वाली कुंडली है और आप जानना चाहते हैं कि आपका रूचक योग कैसे बनेगा, तो मैं कह दूं मंगल वृष लग्न की कुंडली में सप्तम भाव में रूचक योग का व्यूअर्स निर्माण करता है। इस योग के कारण व्यक्ति अत्यधिक साहसी और आत्मविश्वासी होता है। अपने साहस और पराक्रम के कारण दूसरों पर वर्चस्व बनाए रखने की कोशिश करता है। मंगल सप्तम में स्थित होने से मांगलिक दोष भी बनाता है, जिसके कारण वैवाहिक जीवन का सुख प्रभावित होता है। जीवन साथी से दुश्मनी होती है और जीवन साथी को रोग और कष्ट देता है। यह योग सेना एवं पुलिस विभाग में उन्नति प्रदान करता है। तुला लग्न में रूचक योग। अगर व्यूअर्स आपका लग्न तुला है, आप जानना चाहते हैं कि आपका रूचक योग कैसे बनेगा, सुन लीजिए। मंगल तुला लग्न की कुंडली में चतुर्थ अथवा सप्तम भाव में स्थित होकर रूचक योग बनाता है। इस लग्न में रूचक योग होने पर व्यक्ति परिश्रमी एवं कर्मठ होता है। अपनी मेहनत से भूमि, भवन एवं वाहन सुख प्राप्त करता है। इस योग के शुभ प्रभाव से धन की स्थिति अच्छी रहती है। इस लग्न में रूचक योग मांगलिक दोष भी निर्मित करता है, जिससे विवाह में विलंब होने की संभावना रहती है। जीवन साथी से मनमुटाव रहता है। वृश्चिक लग्न में रूचक योग। जैसा कि 25 दिसंबर 2019 में मंगल वृश्चिक राशि में आने वाला है और रूचक योग का निर्माण कर रहा है। आप में से जो भी जिन व्यक्तियों का वृश्चिक लग्न है और जानना चाहते हैं कि वृश्चिक लग्न में रूचक योग महान राजयोग कैसे बनता है, वृश्चिक लग्न की कुंडली में व्यूअर्स लग्न में रूचक योग निर्मित होता है। इसके प्रभाव से व्यक्ति साहसी, मेहनती और शारीरिक तौर पर हिष्ट पुष्ट होता है। इन्हें रक्त संबंधी दोष की संभावना रहती है। जीवन साथी को कष्ट और रोग की संभावना रहती है। लग्नस्थ मंगल रूचक योग बनाता है, लेकिन वैवाहिक जीवन के सुख में कमी लाता है। साहसिक कार्य में सफलता प्रदान करता है। स्वर्ण से संबंधित बिजनेस में विशेष विशेष लाभ प्राप्त करता है। अंत में बता दूं व्यूअर्स, मकर लग्न में रूचक योग। यदि आपका मकर लग्न है, आप जानना चाहते हैं कि आपका रूचक योग कैसे बनता है, मकर लग्न की कुंडली में व्यूअर्स मंगल लग्न अथवा चतुर्थ भाव में इस योग का निर्माण करता है। दोनों की स्थिति में मांगलिक दोष बनता है। कुंडली में ये योग उपस्थित होने से भौतिक सुख प्राप्त होता है, भूमि एवं वाहन का स्वामित्व प्राप्त होता है, माता से लाभ मिलता है। ये था व्यूअर्स मंगल का राशि परिवर्तन 25 दिसंबर 2019, वृश्चिक राशि में प्रवेश और महान panchmahapurshyog का निर्माण वृश्चिक राशि में करना। साथ में प्रत्येक राशि का रूचक योग कैसे बनता है इसके बारे में मैंने शास्त्रों में क्या कहा है, ज्योतिषीय विवेचना किया है। आशा करता हूँ इससे आपको लाभ पहुंचेगा। चैनल सब्सक्राइब करिएगा, चैनल शेयर भी करिएगा। नववर्ष के ढेरों शुभकामनाएं। आपके बहुत से कमेंट्स मुझे मिल रहे हैं, मैं कमेंट्स का अभी जवाब देना शुरू करूंगा। अपने कमेंट बॉक्स को देखते रहिएगा। धन्यवाद। नववर्ष की शुभकामनाएं।